Hey guys, welcome back to my channel. तो आज फिर लेकर आई हूँ किचन में काम आने वाली बहुत ही उपयोगी tips and tricks. तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही अच्छे अच्छे tips लेकर आई हूँ, आशा करती हूँ आपको पसंद आएगी। तो आते हैं हमारे फर्स्ट tips के ऊपर। दोस्तों, हमारे घर में बॉटलें होती हैं इस प्रकार से, जिसे हम धोते हैं तो देखिए बाहर से हो या अंदर से हो, बॉटलें ढंग से साफ़ नहीं हो पाती और अंदर तले से जो बॉटल में गंदापन है वो तो बिल्कुल भी नहीं निकल पाता। हम लाख कोशिश कर ले फिर भी नहीं हो पाता। लेकिन आज इसके लिए मैं आपको एक बहुत ही अच्छी tips बताने जा रही हूँ। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद जो अपना एक्सपीरियंस है ना मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके एक्सपीरियंस के लिए बहुत ही उत्सुक रहती हूँ कि कब आप अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें। देखिए, मेरे पास इस प्रकार से जार है। इस जार में ये जो लाइनें हैं ना, ये अंदर की ओर है। तो जब भी इस जार को हम मांजने जाते हैं तो ये जो लाइनें हैं वो बहुत ही हाथों में चुभती है और हम हाथों से इसे साफ़ नहीं कर पाते। तो आज मैं आप इन दोनों को साफ़ करने का एक बहुत ही अच्छा तरीका बताने वाली हूँ कि जिससे आपको हाथों का यूज़ भी ना करना पड़े। आपको पानी ले लेना है दोनों में थोड़ा थोड़ा और सर्फ ले लेना है, या फिर जो भी आप डिटर्जेंट यूज़ करते हैं या साबुन का पानी ले लीजिए, कुछ भी आप दोनों में से ले सकते हैं। और दोनों ना ले तो आप खाने का सोडा या मीठा सोडा भी ले सकते हैं। दोनों चीज़ें आपको ले लेना है। इसके बाद आपको एक काम करना है, इसके अंदर चावल ऐड करना है। जी हाँ दोस्तों, चावल ही है यहाँ पर जो सबसे अनोखा काम करेगा। जहाँ पर से गंदगी नहीं निकल रही है तले में से, वहाँ से ये गंदगी बहुत ही आराम से निकाल देगा। अब आप इसको शेक करेंगे ना बहुत अच्छे से तो सारी गंदगी चावल, जब आप इसको शेक करेंगे ना तभी आपको ऐसा फील होगा कि बिल्कुल बहुत अच्छे से बज रहे हैं, बॉटल के अंदर से बहुत ही अंदर तक से मेल निकल रहा है, गंदगी निकल रही है, गंदगी पूरी साफ़ हो रही है। तो आप एक बार इस तरह के साफ़ करिए, बहुत अच्छा साफ़ होता है। देखने से आपको शायद यकीन ना हो, लेकिन जब आप करेंगे तो आपको ज़रूर यकीन होगा। एक बार आप करिए, अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। ऐसा ही आपको इस प्रकार के जार हो या फिर कोई और बर्तन हो जिनमें हाथों को अंदर ले जा नहीं सकते या फिर हाथों में अंदर ले जा रहे हैं तो उसकी जो ये लाइनें हैं वो हमें हाथों में बहुत चुभ रही हैं, हाथों में लग जाता है, घाव हो जाते हैं, तो आप इस तरीके से उसे साफ़ कीजिएगा। इसके पहले दूसरी tips बताऊँ तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। अब बात आती है तीसरी tips के ऊपर। दोस्तों, हम मार्केट से सब्जियां लाते हैं। सब्जियां लाने के बाद कई बार हमारे पास टाइम नहीं होता कि इन्हें खोल कर, धो कर, साफ़ कर कर फ्रीज में या जहां भी आप स्टोर करते हैं वहां स्टोर कर कर रख दें, और हम इसी तरह से पॉलीथीन में उसे बंद करे हुए रख देते हैं। इससे क्या होता है, सब्जियां ख़राब होने लगती हैं। और जब भी हम पॉलीथीन खोलते हैं ना तो सब चिपचिपा सा लगता है, मतलब ख़राब जो हो जाती है ना उसकी वजह से। तो आपके पास जब भी टाइम ना हो और आपको रखना हो सब्जियां ऐसे ही पॉलीथीन में, तो आपको पॉलीथीन में होल करके रख देना है ताकि उसमें एयर जाती रहे और आपकी जो सब्जियां हैं ख़राब नहीं हो। उसके बाद आपको जब भी टाइम मिले, एक दिन में, दो दिन में, आप सब्जियों को ओपन करके वॉश करके जैसे भी आप उन्हें अच्छे से रखते हैं, पोंछ कर धो कर, वैसे आप इसे रख दीजिए। I hope आपको ये टिप्स काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। आते हैं हमारी अगली टिप्स के ऊपर। दोस्तों, अक्सर हमारे यहाँ बाथरूम में हैंगर नहीं होता, किचन में हैंगर नहीं होता और हमारे पास घर पर काफ़ी सारी ऐसी फालतू सी चूड़ियाँ पड़ी रहती है जिनका हम यूज़ भी नहीं करते। तो आज मैं आपको इसके लिए बहुत ही अच्छी टिप्स बताने वाली हूँ। इसे आपने ज़रूर लागू करना क्योंकि बहुत ही काम की और बहुत ही यूनिक टिप्स है ये, और मुझे तो बहुत ही पसंद आती है। तो आपने एक बार ज़रूर ट्राई करना और अपना जो एक्सपीरियंस है मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। तो आपको कोई भी ले लेना है फालतू सी चूड़ी जो आप काम में नहीं लेते और डबल टेप ले लेना है। पता है ये टिप्स ना उन लोगों के ज़्यादा काम आती है, उन बच्चों के जो रूम घर छोड़कर बाहर कहीं रूम से रहते हैं, तो ये टिप्स tricks उनके बहुत ही काम आती है। तो उनके पास भी अगर ऐसा हैंगर ना हो या हमारे घर में भी ना हो तो इस प्रकार से आप हैंगर बना लीजिए। डबल टेप बहुत ही मजबूत होती है, ये आप सभी जो भी यूज़ करते हैं वो जानते ही होंगे। उसे बाथरूम की टाइल्स पर कहीं पर भी या दीवार पर ऐसे चिपका दीजिए और उसमें आपको जो भी हैंकी टांगना हो आप इजीली टांग सकते हैं। मैंने यहाँ पर चूड़ी यूज़ की है, यहाँ आप कोई बड़ी कुकर की रिंग यूज़ कर सकते हैं जिसमें बड़ा टॉयल आ जाए। तो इस टिप्स को आप फॉलो कीजिएगा और आपको ये टिप्स कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, गर्मी का सीज़न स्टार्ट हो गया हो और चाहे गर्मी का सीज़न स्टार्ट हो या ना हो, लेकिन बच्चे क्या करते हैं, दिन भर पानी के ग्लास पी पी कर इकट्ठे करते रहते हैं, सारे ग्लास सिंक में डालते रहते हैं, पानी पिया और ग्लास सिंक में। इससे क्या होता है, हमें बार बार बर्तन मांजना होता है और हम काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है ना, आपको बच्चों के लिए एक स्पेशल ग्लास बना देना है जिससे बच्चों को पता हो कि ये उनका ही ग्लास है और इसी ग्लास से उनको पानी पीना है। तो आपको क्या करना है, ग्लास के ऊपर एक नेल पेंट ले लेना है और नेल पेंट से आपके पास कोई पेंट हो तो वो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि वो जल्दी मिटता नहीं है। और ग्लास के ऊपर नेल पेंट से उनका नाम आपको लिख देना है जिससे बच्चों को हर दम पता रहेगा कि उनका ग्लास कौन सा है। तो हर वक्त वो उसी ग्लास का यूज़ करेंगे, दूसरे ग्लास का यूज़ नहीं करेंगे। क्योंकि बच्चों के जो झूठे बर्तन होते हैं वो हम भी यूज़ कर लेते हैं। तो बीमारियों से बचने के लिए ये आपको करना चाहिए। बच्चों के अलग अलग ग्लास बना देना चाहिए जिससे बच्चों को पता हो, बच्चों के नाम लिख देना चाहिए आपको उसके ऊपर, जिससे बच्चों को पता होगा कि उनके ग्लास कौन से है और उसी ग्लास से वो पानी पियेंगे। I hope आपको ये टिप्स बहुत ही अच्छी लगी होगी, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आते हैं हमारी अगली टिप्स के ऊपर। दोस्तों, मशीन हमारी अक्सर बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है और कई कई गंदगी ऐसी होती है। सीधी बात तो यह है कि हम मशीन को पानी और सर्फ से साफ़ नहीं कर सकते, पानी डिटर्जेंट से हम साफ़ नहीं कर सकते। तो हार्पिक जिस प्रकार से हमारी टॉयलेट साफ़ करता है ना, उसी प्रकार से हार्पिक का उपयोग हम कई सारी चीज़ों को साफ़ करने में करते हैं, जिसमें से एक मशीन भी है। आपको यहाँ पर कोई भी कपड़ा ले लेना है और इस प्रकार से आप रब करेंगे ना, जहाँ जहाँ छोटे छोटे पार्ट्स में भी ऐसा कपड़ा ले लीजिए, कॉटन की हेल्प से छोटे छोटे पार्ट्स में आप मशीन के छोटे छोटे पार्ट्स भी इससे साफ़ कर सकते हैं, जिससे मशीन में जाने वाली धूल, गंदगी सब कुछ बहुत ही इजीली साफ़ हो जाएगी और आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। और उसके बाद जब आप मशीन चलाएंगे ना तो बहुत अच्छी चलेगी। नीचे की ओर भी आपको मशीन को इसी तरीके से साफ़ करना है, या तो आप किसी कॉटन में ले लीजिए या फिर टूथब्रश ले लीजिए। टूथब्रश में आप हार्पिक डाल सकते हैं, उसकी हेल्प से कर सकते हैं। मैं ऊपर की ओर कर कर बता रही हूँ तो किसी कपड़े की हेल्प से कर सकते हैं। आप कोई भी चीज़ लेकर हार्पिक का यूज़ करके आप मशीन में जो दाग रह जाते हैं वो सारे दाग आप मिटा सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये दाग पूरे मिट जाते हैं, मशीन चमकने लगती है और अच्छी लगती है। और सीधी सी बात है, अगर मशीन का उपयोग आप बिज़नेस के रूप में करते हैं तो अपने बिज़नेस की पूजा करनी चाहिए, उसे साफ़ सुथरा रखना चाहिए, अच्छा रखना चाहिए। तो I hope आपको टिप्स काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। दोस्तों, मेरे इस चैनल पर ऐसे वीडियो आते रहते हैं, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसे शेयर कर दीजिए। आपका शेयर, लाइक, सब्सक्राइब मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है। फेसबुक पर भी फॉलो कर लीजिएगा, यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपका बहुत ही बहुत धन्यवाद अंत तक वीडियो देखने के लिए। Thanks for watching friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.